Hello friends, welcome to my channel. तो आज इस वीडियो में हम बात करेंगे Himachal Pradesh staff selection commission Hamirpur के द्वारा कंडक्ट करवाए गए एक एग्ज़ाम के बारे में। तो सबसे पहले तो मैं आपको ये बता दूं कि जो हम ये एग्ज़ाम डिस्कस करेंगे तो इसका जो फर्स्ट पार्ट है वो हम कल डिस्कस कर चुके थे, जिसमें कि हमने हंड्रेड क्वेश्चन डिस्कस किए थे। तो ये जो बाकी के इसके जो वो सेवेंटी क्वेश्चन बचे हुए हैं उनको इस पार्ट में डिस्कस करेंगे इस वीडियो में। तो जो कल हमने जो डिस्कस किए थे हंड्रेड क्वेश्चन वो एज पर ऑफिशियल Answer key नहीं थे, लेकिन जो ये क्वेश्चन करेंगे हम सेवेंटी तो ये एज पर ऑफिशियल Answer key होंगे। और आपको जो जो Answer key का पी डी एफ है जो उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो कल जो थोड़ी वीडियो लंबी हो गई थी, लेकिन आज मैं थोड़ा वीडियो को शॉर्ट करके ही बनाऊंगा जल्दी। तो इसमें जो मैं आपको बता दूं कि जो पोस्ट कोड है वो पोस्ट कोड आठ सौ तिहत्तर का एग्ज़ाम है, जो कि havildar instructor का एग्ज़ाम है। तो ये जो एग्ज़ाम होना था सात तारीख को होना था, लेकिन किसी वजह से, प्रशासनिक कारणों की वजह से ये एग्ज़ाम चौबीस तारीख को हुआ था मॉर्निंग में। तो चौबीस फरवरी दो हज़ार इक्कीस को एग्ज़ाम मॉर्निंग में हुआ था। तो इसी को हम डिस्कस करेंगे। तो इसकी जो Answer key है वो भी आ गई है, तो उसमें दोनों वीडियो के डिस्क्रिप्शन में Answer key डाल दूँगा। तो अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है जो फर्स्ट बनाया था, तो आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में वो लिंक मिल जाएगा, तो आप ज़रूर देखिए। तो यहाँ पे हम शुरू करते हैं। जो बाकी के जो सेवेंटी क्वेश्चन बचे हुए हैं, हंड्रेड तक हमने डिस्कस कर लिए थे। तो मैं आपको एक बात और बता दूं कि यार जो भी मैं आपको आंसर बताता हूं वो आप Answer key से एक बार ज़रूर मैच करिए, क्योंकि काफ़ी बार होता है कि गलत हो जाते हैं। तो जैसे कल हंड्रेड क्वेश्चन बताया तो इसका जो क्रम बता दिया था मैंने, तो इसका जो राइट आंसर वो कार्य होगा कि जो इसका कर्म का काज का जो तत्सम होगा वो कार्य होगा। तो ऑप्शन सी यहाँ पे राइट आंसर होगा। तो उसके बाद हम डिस्कस करते हैं, जैसे कि एक सौ एक का जो मैंने बताया था सुनार का स्त्रीलिंग है, तो जो सुनार का स्त्रीलिंग वो सुनारीन है, तो ऑप्शन डी यहाँ पे राइट आंसर होगा। उसके बाद बात करें कि एक सौ दो की नाग का बहुवचन है, तो जो नाग का बहुवचन है वो सी होगा, नागों, ऑप्शन सी यहाँ पे राइट आंसर होगा। उसके बाद बात करते हैं कि निर्धन में समास है, तो जो निर्धन में समास होता है वो अव्ययभावी समास होता है, तो ऑप्शन ए यहाँ पे राइट आंसर होगा। उसके बाद बात करते हैं कि तीन का विशेषण है, तो जो तीन का विशेषण होता है वो तीसरा होता है, तो ऑप्शन बी राइट आंसर है, क्योंकि आप इसका जो आंसर है वो ऑप्शन देखिए पता लगा सकते हो कि तीन का तीसरा और तीन का, क्योंकि तीसरे में जो है आपके जो गलत दिया है, इसका जो ग्रामेटिकली दिया है, तो इसका जो एक सौ पाँच है तो इसमें है कि मनु में प्रत्यय है, प्रत्यय है, तो जो मनु में जो प्रत्यय है वो ऑप्शन डी राइट आंसर होगा, उ प्रत्यय, क्योंकि प्रत्यय वो है जो शब्द के पीछे लगते हैं और उपसर्ग जो शब्द के पहले लगते हैं। तो उसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अर्जुन का पर्यायवाची नहीं है, तो अर्जुन का जो पर्यायवाची नहीं है तो इसका जो राइट आंसर है अपराज्य है, तो अपराज्य जो होगा वो अर्जुन का पर्यायवाची नहीं होगा, तो ऑप्शन डी राइट आंसर है। उसके बाद होगा कि नेक्स्ट है कि एक सौ सात की गाजर मूली समझना मुहावरे का अर्थ है, तो जो गाजर मूली समझना मुहावरे का अर्थ है कि तुच्छ समझना, तो ऑप्शन यहाँ पे ए राइट आंसर है एक सौ सात का ए। उसके बाद नेक्स्ट बात करते हैं तो मैं आपको बता दूं कि जो क्वेश्चन है अगर सीरियल वाइज नहीं है तो हमने हंड्रेड से आगे डिस्कस करने हैं कि जैसे 115 की राष्ट्रपति राज्यसभा के लिए कितने सदस्य मनोनीत करता है, तो जो करता है बारह करता है, तो ऑप्शन यहाँ पे डी राइट आंसर होगा, ऑप्शन डी राइट आंसर है। उसके बाद नेक्स्ट बात करते हैं कि वर्तमान में लोकसभा कितने सदस्यों की बनी है, तो जो वर्तमान में जो लोकसभा है वो 145 सदस्यों की बनी है। तो जो 116 का राइट आंसर होगा वो ऑप्शन वर्तमान में जो मतलब बनी हुई है तो वो 543 की है, क्योंकि दो पे जो भी किसी वजह से चुनाव नहीं हुए थे तो 543 यहाँ पे राइट आंसर है। तो Answer key में इसका यही आंसर है एक सौ सोलह का ए पाँच सौ तरतालीस, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट बात करते हैं कि अंतर्राज्यीय परिषद की स्थापना किस वर्ष हुई थी, तो जो अंतर्राज्यीय परिषद की जो स्थापना हुई थी वो हुई थी एक सौ सत्रह का सी उन्नीस सौ नब्बे में, तो ऑप्शन सी यहाँ पे राइट आंसर होगा। उसके बाद बात करते हैं एक सौ अठारह की कि वर्तमान में भारत में कितने राज्य हैं, तो जो एक सौ अठारह का राइट आंसर है वो ऑप्शन बी होगा, क्योंकि अब पहले उनतीस से अब अट्ठाईस रह गए हैं, और जो केंद्र शासित जो प्रदेश हैं वो भी अब आठ आठ हो चुके हैं, क्योंकि पहले वो, वो नौ हो गए थे, लेकिन बाद में वे दो जो थे नगर दादर और नगर हवेली और दमन एंड दीव का आपस में विलय होने के बाद एक ही बन गया है। तो आठ केंद्र शासित प्रदेश हैं और जो अट्ठाईस राज्य बचे हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद यह निर्धारित करता है कि राज्य ग्राम पंचायतों का गठन करने के लिए आवश्यक कदम उठाएगा, तो ये नीति निर्देशक तत्वों के अंतर्गत डीपीएसपी के अंतर्गत 119 का जो राइट आंसर है यहाँ पे ए होगा। अनुच्छेद 40 में ग्राम पंचायतों के गठन की बात की गई है। उसके बाद बात करते हैं कि भारत का चुनाव आयोग है, तो जो भारत का एक चुनाव आयोग है ये एक मतलब संवैधानिक निकाय है जिसका इस संविधान में उल्लेख है। तो यहाँ पे 120 का जो राइट आंसर सी होगा, तो 324 अनुच्छेद में इसका उल्लेख दिया गया है। तो उसके बाद नेक्स्ट बात करते हैं कि आर्या is an acronym, तो किसका जो सूक्ष्म स्वरूप है, तो आर्या की जो फुल फॉर्म बतानी है, तो एक सौ इक्कीस जो राइट आंसर होगा कि attracting and retaining youth in agriculture, तो ऑप्शन ए यहाँ पे राइट आंसर होगा। उसके बाद नेक्स्ट बात करते हैं कि नंदा देवी राष्ट्रीय उद्यान भारत के किस राज्य में है, तो जो नंदा देवी जो राष्ट्रीय उद्यान है, अगर आपको मालूम है कि जो नंदा देवी जो चोटी है तो वो उत्तराखंड में है, जो कि उत्तराखंड की सबसे ऊंची चोटी है, तो इस हिसाब से जो नंदा देवी के राष्ट्रीय उद्यान भी है वो उत्तराखंड में है, तो ऑप्शन ए यहाँ पे राइट आंसर होगा। उसके बाद नेक्स्ट बात करते हैं कि एक सौ तेईस क्वेश्चन है कि भारतीय मानव शास्त्रीय सर्वेक्षण किस मंत्रालय के अधीन कार्य करता है, तो ये जो करता है ऑप्शन बी यहाँ पे राइट आंसर होगा कि सांस्कृतिक मंत्रालय के अंतर्गत, तो 123 का जो बी ऑप्शन राइट आंसर होगा। उसके बाद नेक्स्ट बात करते हैं कि अल्फा भारत के किस राज्य से संबंधित है, उल्फा, तो जो U L F A Bharat के किस राज्य से संबंधित है, तो 124 का जो राइट आंसर है ऑप्शन ए होगा।
असम से संबंधित है। उसके बाद बात करती है प्रतिवर्ष सेना दिवस कब मनाया जाता है। जो प्रति दिवस जो सेना दिवस मनाया जाता है वो पंद्रह जनवरी को मनाया जाता है। तो ऑप्शन ए यहाँ पे राइट आंसर होगा। ये करंट अफेयर के क्वेश्चन थे। उसके बाद बात करते हैं कि भारतीय सेना की स्थापना किस वर्ष हुई थी। तो जो भा-, भारतीय सेना की जो स्थापना हुई थी वो हुई थी 126 का राइट आंसर सी है, एटीन नाइनटीन फाइव में, तो उन्नीस सौ पचानवे में हुई थी। उसके बाद बात करते हैं कि सेना प्रशिक्षण कमान किस जगह स्थित है। तो जो ये स्थित है इसका राइट आंसर डी होगा, शिमला में स्थित है, हिमाचल प्रदेश शिमला में। तो उसके बाद बात करते हैं कि भारतीय सेना की सबसे छोटी इकाई को क्या कहते हैं। तो जो भारतीय सेना की जो सबसे छोटी इकाई को बटालियन कहते हैं, ऑप्शन डी। ये क्वेश्चन इसलिए दिया है क्योंकि havildar instructor का एग्जाम था, तो थोड़ा इसमें जो आर्मी से रिलेटेड थोड़े क्वेश्चन ज़्यादा है, तो बाकी आप इन्हें जीके में भी मान के चल सकते हो, लेकिन जो पूरा पेपर था ये जीके बेस्ड ही पेपर था। उसके बाद नेक्स्ट बात करते हैं कि जब बिजली के कारण आग लगती है और उस समय कार्बन डाइऑक्साइड अग्निशामक उपलब्ध ना हो तो आप कौन सा अग्निशामक प्रयुक्त करेंगे। तो जो एक सौ उनतीस का राइट आंसर ऑप्शन डी होगा, शुष्क पाउडर बोल रहे हैं जिसे चूना, तो ऑप्शन यहाँ पे डी राइट आंसर है। उसके बाद बात करते हैं कि जब आप कार्यस्थल पर आग पर आग लगी देखते हैं तो आप सबसे पहले क्या करेंगे। तो जो एक सौ तीस का जो राइट आंसर है ऑप्शन ए होगा कि फायर अलार्म बजाएंगे। तो ये जो क्वेश्चन थे थोड़ा सब्जेक्टिव मान के चलते हो, लेकिन जीके के लिहाज से क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, तो आप इन्हें देख सकते हो। उसके बाद हम नेक्स्ट डिस्कस करते हैं। बाकी अगर किसी को टफ लग रहा है तो वो स्किप भी कर सकता है। तो ये क्वेश्चन तो हमने कल डिस्कस कर रहे थे, हम जो हंड्रेड से आ गया वही क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। तो उसके बाद जैसे वन फोर्टी सेवन क्वेश्चन है कि अशोक के अभि अभिलेख किस भाषा में लिखे गए थे। तो जो अभिषेक के अभिलेख थे वो लिखे गए थे प्राकृतिक भाषा में, तो ऑप्शन बी यहाँ पे राइट आंसर होगा। उसके बाद नेक्स्ट बात करते हैं प्रथम कुषाण वंश की स्थापना किसके द्वारा की गई थी। तो जो प्रथम कुषाण वंश की स्थापना की गई थी वो कुजुल कैडफिसिस के द्वारा की गई थी, तो ऑप्शन ए यहाँ पे राइट आंसर होगा, कुजुल कैडफिसिस। तो उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस काल को हिंदू धर्म का स्वर्ण काल माना जाता है। तो जो जो हिंदू धर्म का स्वर्ण काल माना जाता है वो गुप्त काल को माना जाता है। तो एक जो गुप्त काल था ये कला और और मैं पत्थर की जो कला होती थी उसके लिए भी प्रसिद्ध था। तो ऑप्शन बी यहाँ पे राइट आंसर है। तो इसे हिंदू धर्म का स्वर्ण काल माना जाता है। उसके बाद नेक्स्ट बात करते हैं कि महमूद गजनी ने भारत पर कितनी बार आक्रमण किया था। तो जो महमूद गजनी ने भारत पर सत्रह बार आक्रमण किया था, तो वन फिफ्टी का ए राइट आंसर होगा। और उसके बाद नेक्स्ट बात करते हैं कि तराइन का प्रथम युद्ध किस वर्ष हुआ था। तो जो तराइन का प्रथम युद्ध हुआ था वो ग्यारह सौ इक्यानवे ईस्वी में हुआ था।
तो ऑप्शन यहाँ पे ए राइट आंसर होगा। उसके बाद बात करते हैं कि नेक्स्ट है कि अढ़ाई दिन का झोपड़ा मस्जिद कहाँ स्थित है? तो जो अढ़ाई दिन का मस्जिद मस्जिद है वो एक सौ बावन का राइट आंसर ऑप्शन सी होगा, अजमेर में स्थित है, राजस्थान के अजमेर में, तो ऑप्शन सी यहाँ पे राइट आंसर है। उसके बाद बात करते हैं कि विशिष्टता द्वैत की अवधारणा किसने रखी थी? तो ये भक्ति आंदोलन से क्वेश्चन है, तो 150 का थ्री जो रामानुज थे उन्होंने रखी थी, तो ऑप्शन ए यहाँ पे राइट आंसर है। बाकी एक क्वेश्चन और पूछा जाता है कि जो उत्तर भारत में है वो भक्ति आंदोलन की वहाँ पे स्थापना शुरुआत किसके द्वारा की गई थी? तो वो जो की गई थी रामानंद के द्वारा की गई थी। तो यहाँ पे जो रामानुज ने जो दिया था वो विशिष्टाद्वैता की अवधारणा दी थी, जो इन्होंने सिद्धांत दिया था। तो उसके बाद नेक्स्ट बात करते हैं कि पानीपत का प्रथम युद्ध किन के मध्य लड़ा गया था? तो जो पानीपत का प्रथम युद्ध है वो बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच में लड़ा गया था। तो जो कि जो कि अगर बात करें कि कब लड़ा गया था तो ये पंद्रह सौ छब्बीस में लड़ा गया था। उसके बाद बात करें कि अगर दूसरा जो युद्ध था पानीपत का वो लड़ा गया था पंद्रह सौ छप्पन में। और अगर उसके बाद बात करें कि जो पानीपत का तीसरा युद्ध था वो लड़ा गया था सत्रह सौ इकसठ में, जो कि मराठों और अहमद अहमद शाह अब्दाली के बीच लड़ा गया था। तो आप कमेंट करके बताइए कि जो दूसरा युद्ध है पानीपत का वो किन दोनों के बीच लड़ा गया था। ये आपके लिए क्वेश्चन है, अगर आपको मालूम है तो आप कमेंट कर सकते हो। बाकी मैंने आपको जो सन है वो बता दिए कि किन किन के बीच ये युद्ध लड़े गए थे। उसके बाद बाकी अगर आपको लगता है कि आ, मैं इसका आंसर बता दूं तो मैं आपको बता दूंगा कि मैं बाकी बता एक कुछ मैं आपको हिंट देता हूँ कि अकबर और किसी और के बीच में लड़ा गया था, तो आप उस व्यक्ति का नाम बताइए कि जिन दो बन, दो शासकों के बीच ये युद्ध लड़ा गया था। तो आप पानीपत का दूसरा युद्ध, तो अगर आपको मालूम है तो आप कमेंट करके ज़रूर बताएं। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कौन सी नदी तिब्बत में सांगपो के नाम से जानी जाती है? तो जो ब्रह्मपुत्र है वो तिब, तिब्बत में सांगपो के नाम से जानी जाती है। उसके बाद नेक्स्ट बात करते हैं कि शीतकालीन शीतकालीन मानसून चलता है, तो जो 109 का जो राइट आंसर होगा वो ऑप्शन ए है कि भूमि से समुद्र की ओर। तो जो शीतकालीन मानसून है वो भूमि से समुद्र की ओर चलता है, तो ऑप्शन यहाँ पे ए राइट आंसर होगा। 109 का ऑप्शन ए राइट आंसर होगा कि भूमि से समुद्र की ओर ये चलता है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन बात करते हैं कि विश्व पृष्ठ क्षेत्रफल के कितने प्रतिशत में भारत फैला हुआ है? तो जो भारत फैला हुआ है वो यहाँ पे ऑप्शन टू पॉइंट फोर है। 110 का जो राइट आंसर होगा 2.4 होगा, 2.4% है ऑल ओवर जो वर्ल्ड है उसके हिसाब से अगर देखा जाए कि भारत का क्षेत्रफल कितना है, तो जो ये है 2.8 है। तो उसके बाद बात करते हैं कि जनगणना 2011 के अनुसार भारत के किस राज्य में साक्षरता दर सबसे कम है? तो जो सबसे कम साक्षरता दर है, अगर यहाँ पे बात की जाए तो 111 का ऑप्शन डी होगा। तो किस राज्य में साक्षरता दर सबसे उच्च है? अगर उच्च की बात की जा रही है तो केरल आता है और सबसे उच्च की बात हो रही है उसके बाद जो आता है वो तमिलनाडु भी आता है। बाकी उसके बाद नेक्स्ट केरल के बाद ही तमिलनाडु आता है। उसके बाद नेक्स्ट बात करते हैं कि और राष्ट्रीय गान की अवधि लगभग कितनी है? तो राष्ट्रीय गान की जो अवधि है वो लगभग एक सौ बावन का आंसर सी होगा यहाँ पे, क्योंकि जो राष्ट्रीय गान की अवधि है वो बावन सेकंड है। तो हम छोटी क्लासों से पढ़ते आ रहे हैं। तो उसके बाद नेक्स्ट बात करते हैं कि नागरिकता अधिनियम भारत में कब लागू किया गया था? तो जो नागरिकता अधिनियम था भारत में वो किया गया था लागू 1955 में। तो पांच तरीके से भारत में नागरिकता मिल सकती है, ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है। नेक्स्ट बात करते हैं कि प्रधानमंत्री की नियुक्ति की जाती है। तो जो प्रधानमंत्री की नियुक्ति की जाती है वो राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है। ऑप्शन ए यहाँ पे राइट आंसर होगा। उसके बाद नेक्स्ट बात करते हैं एक सौ इकतीस की होम गार्ड का मूलतः उत्थान किस वर, किस पूरब प्रांत में हुआ था? तो जो होम गार्ड का जो उत्थान हुआ था वो इन्होंने पूछा कि किस पूर्व किस बात करें कि जो उस टाइम जैसे प्रेसिडेंसी भी थी कलकत्ता, बॉम्बे और चेन्नई, तो इनमें से किस में हुआ था? तो एक तरह से आप देख सकते हो किस राज्य में हुआ था। तो जो 131 का जो right answer option B Bombay में हुआ था, तो बी यहाँ पे राइट आंसर होगा। उसके बाद बात करते हैं कि भारत में प्रति, तो ये थोड़ा क्वेश्चन अगर हम स्किप करके चले तो सही है, क्योंकि ये जो है थोड़ा सब्जेक्टिव में आ रहे हैं क्वेश्चन। तो बाकी अगर कोई कोई है तो चेक, अगर कोई कोई इसका havildar instructor का एग्ज़ाम देता तो मैं उसके लिए बता ही देता हूँ क्वेश्चन जल्दी जल्दी थोड़ा कि। तो जो क्वेश्चन है कि भारत में प्रतिवर्ष होमगार्ड ऑर्गेनाइजेशन द्वारा कौन सा दिवस उत्थान दिवस के तौर पर मनाया जाता है? तो जो 132 का ऑप्शन ए राइट आंसर होगा, छः दिसंबर। उसके बाद अगर बात करें कि भारत के किस राज्य में होमगार्ड ऑर्गेनाइजेशन विद्यमान नहीं है, तो अगर हम बात करें कि कौन से राज्य में नहीं है, तो अगर एक सौ तैंतीस का जो राइट आंसर होगा वो ऑप्शन डी राइट आंसर होगा कि केरल में नहीं है, तो ऑप्शन डी यहाँ पे राइट आंसर है। उसके बाद बात करते हैं कि वर्तमान में भारत में कितने सैनिक स्कूल कार्यरत हैं। तो अगर यहाँ पे भारत की बात की जा रही है तो इसमें से जो इन्होंने आंसर दिया कि कितने भी नहीं है, क्योंकि ऑप्शन डी यहाँ पे राइट आंसर दिया है इन्होंने। उसके बाद नेक्स्ट बात करते हैं कि दृश्य पारस से परे वायु से वायु मारक मिसाइल है। तो ये जो क्वेश्चन है 135 का, जो इसका ऑप्शन बी राइट आंसर होगा, जो अस्त्र है वही मिसाइल जो दृश्य पारस से परे वायु से वायु मार्क है। उसके बाद नेक्स्ट को बात करते हैं कि डैश में पढ़ने वाले तमाम स्कूली बालक मध्याह्न भोजन योजना में आवृत्ति है। तो ये जो आपको पता ही होगा कि जो इसमें प्रथम से पहली से लेकर आठवीं क्लास तक के बच्चों को मध्याह्न भोजन की जो योजना उनके लिए लागू होती है, उन्हें भोजन दिया जाता है। तो ऑप्शन सी यहाँ पे राइट आंसर होगा। उसके बाद वन थर्टी सेवन है कि प्रथम जी ट्वेंटी शीर्षक सम्मेलन कहाँ आयोजित हुआ था? तो जो पहला हुआ था वो वाशिंगटन डीसी में हुआ था, तो ऑप्शन यहाँ पे ए राइट आंसर है। उसके बाद बात करते हैं कि कौन सा धात्विक खनिज नहीं है, तो जो धात्विक खनिज नहीं है ऑप्शन डी हीरा जो है कार्बनिक खनिज में आता है, तो ऑप्शन डी यहाँ पे राइट आंसर होगा। उसके बाद अगर बात करते हैं कि पृथ्वी की परिक्रमण की अवधि है लगभग, तो जो पृथ्वी की परिक्रमण की अवधि है तो वन सिक्सटी फोर का जो राइट आंसर होगा ऑप्शन बी होगा, तीन सौ पैंसठ दिन, ये सभी को मालूम है। उसके बाद बात करते हैं कि चंद्र ग्रहण कब घटित होता है, तो जो चंद्र ग्रहण घटित होता है उसका जो है कि जब पृथ्वी सूर्य तथा चंद्रमा चंद्र के बीच में आ जाती है, तो सूर्य तथा चंद्र के बीच जब पृथ्वी आती है तब चंद्र ग्रहण घटित होता है, ऑप्शन ए। और जब कि जब जो कि सूरज और पृथ्वी के बीच चंद्रमा आ जाता है तो सूर्य ग्रहण घटित होता है, लेकिन जब पृथ्वी सूर्य तथा चंद्र के बीच में आ जाती है, जो सूरज और चंद्रमा के बीच में पृथ्वी का आना चंद्र ग्रहण कहलाता है। उसके बाद नेक्स्ट बात करते हैं कि अंतर्राष्ट्रीय दिनांक रेखा है, तो जो 180 डिग्री, तो एक सौ छियासठ का जो राइट आंसर होगा ऑप्शन सी राइट आंसर होगा, एक सौ छियासठ डिग्री ये मोत्तर मेरिडियन। तो उसके बाद नेक्स्ट बात करते हैं कि बलुआ पत्थर है एक, तो जो बलुआ पत्थर आता है वो अवसादी चट्टानों में आता है, तो एक सौ जो सतासठ का आंसर बी होगा। उसके बाद नेक्स्ट बात करते हैं कि कौन पराबैंगनी विकिरण अवशोषित करता है, तो जो ओजोन परत है तो 168 का डी राइट आंसर होगा। ये पराबैंगनी विकिरणों से हमें हमारी मदद करती है बचने के लिए। उसके बाद कौन सा सबसे बड़ा महासागर है, तो जो प्रशांत महासागर है वो सबसे बड़ा महासागर है, ऑप्शन डी यहाँ पे राइट आंसर होगा। उसके बाद बात करते हैं कि दो ज्वार भाटे के बीच अंतराल है, तो जो 170 का जो आंसर है वो होता है बारह घंटे छब्बीस मिनट, ठीक है, तो ऑप्शन सी यहाँ पे राइट आंसर होगा। उसके बाद कुछ जैसे ये क्वेश्चन है ये भी बच अभी बाकी है क्योंकि जो है सीरियल वाइज क्वेश्चन नहीं है। तो जैसे कि केरल उच्च न्यायालय की मुख्य पीठ कहाँ बैठती है, तो जो 139 का जो राइट आंसर है वो ऑप्शन ए कोची में बैठती है। बाकी आपके लिए कमेंट और छोड़ता हूँ कि जो उत्तराखंड की जो मुख्य पीठ है वो कहाँ पर बैठती है, तो आप उसके लिए कमेंट करें। और आप हो सके तो जो उत्तर प्रदेश की है उसकी भी पूछी जाती है तो उसके लिए भी आप कमेंट कर सकते हो, और उससे और मध्य प्रदेश की पूछी जाती है। तो जो तीन चार ऐसे डिस्ट्रिक्ट है जिनकी जो मुख्य पीठ पूछी जाती है, अगर आपको मालूम है तो कमेंट करें। बाकी मैं आपको मध्य प्रदेश की बता देता हूँ कि जबलपुर में बैठती है, तो बाकी उत्तर प्रदेश और उत्तराखंड उत्तराखंड की मैं आपको बता देता हूँ कि वो जो नैनीताल में बैठती है जो मुख्य पीठ है। बाकी आपके लिए क्वेश्चन है कि आप बताइए कि जो उत्तर प्रदेश की है वो मुख्य पीठ कहाँ पे बैठती है। उसके बाद नेक्स्ट बात करते हैं कि डीडी स्पोर्ट्स चैनल कब लॉन्च हुआ था, तो जो डीडी स्पोर्ट्स चैनल था वो उन्नीस उन्नीस सौ निन्यानवे में लॉन्च हुआ था, वन एक सौ चालीस का ऑप्शन ए राइट आंसर होगा। उसके बाद बात करते हैं कि योजना आयोग हितवद उत्तरावर्ती होता है, तो जो ये उत्तरवर्ती होता है नीति आयोग क्या है, तो 121 का, क्योंकि इसके 141 का जो तो 141 का जो राइट आंसर होगा वो ऑप्शन ए होगा, क्योंकि नीति आयोग के योजना आयोग के स्थान पे ही नीति आयोग ने नीति आयोग ने इसका स्थान लिया था योजना आयोग का। तो जो पंचवर्षीय योजना बनाता है उनका जो यही काम था योजना आयोग का, और अभी योजना आयोग का जो स्थान ले लिया वो नीति आयोग ने ले लिया। और जो नीति आयोग का अध्यक्ष होते हैं वो प्रधानमंत्री जी होते हैं, पदेन अध्यक्ष होते हैं। पदेन अध्यक्ष का मतलब होता है कि किसी और पद पे रहते हुए भी किसी दूसरे पद पे होना, तो उसे पदेन बोलते हैं। उसके बाद नेक्स्ट बात करते हैं कि ग्रामीण कौशल योजना नाम किस व्यक्ति की याद में रखा गया है, तो जो 142 का राइट आंसर होगा ऑप्शन सी होगा जवाहरलाल दीनदयाल उपाध्याय। तो 142 का जो राइट आंसर है वो ऑप्शन सी होगा दीनदयाल उपाध्याय। उसके बाद नेक्स्ट बात करते हैं कि हड़प्पा सभ्यता का विकास किस नदी के किनारे हुआ है, तो ये तो सभी को मालूम होगा कि जो हड़प्पा सभ्यता का विकास वो सिंधु नदी के किनारे है, क्योंकि उसके बाद नेक्स्ट बात करते हैं आर्यकाल के दौरान वरिष्ठ परिषद में निम्न में से किससे संदर्भित थी, तो जो 144 का राइट आंसर ऑप्शन बी है, तो सभा। उसके बाद नेक्स्ट बात करते हैं कि निम्न में से कौन सा एक गैर राजतंत्रीय गण गणतंत्र राज्य था, तो जो 145 का राइट ऑप्शन डी है कंबोज। उसके बाद नेक्स्ट बात करते हैं कि ब्रह्मचार्य को पाँच पाँचवें महाव्रत के तौर पर किसके द्वारा जोड़ा गया था, तो जो 146 का ऑप्शन सी होगा महावीर के द्वारा। उसके बाद नेक्स्ट बात करते हैं कि अष्टप्रधान किसके प्रशासन से संबंधित है, तो जो अष्टप्रधान थे वो अगर बात करें कि 155 का राइट आंसर, तो ये तो थे शिवाजी के टाइम से, तो ऑप्शन सी यहाँ पे राइट आंसर होगा 155 का। उसके बाद ने, नेक्स्ट बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की गुरु तेग बहादुर को किसके द्वारा फांसी दी गई थी, तो जो गुरु तेग बहादुर को वो औरंगजेब के द्वारा फांसी दी गई थी। तो ये क्वेश्चन है वो काफ़ी बार रिपीट हो चुका है। और उसके बाद नेक्स्ट बात करते हैं कि रामकृष्ण मिशन की स्थापना किसके द्वारा की गई थी, तो ये जो की गई थी स्वामी विवेकानंद नंद जी के द्वारा रामकृष्ण परमहंस जी के याद में रामकृष्ण मिशन की स्थापना की गई थी। उसके बाद नेक्स्ट बात करते हैं कि बंदी जीवन में किसकी रचना है, बंदी जीवन, तो जो 158 का राइट आंसर है सच्चिदानंद सान्याल की जो है ये रचना है, तो ऑप्शन यहाँ पे राइट आंसर होगा। उसके बाद बात करते हैं कि साइमन कमीशन भारत किस वर्ष आया था, तो जो साइमन कमीशन भारत में आया था तो वो वन फिफ्टी नाइन का यहाँ पे आंसर होगा, उन्नीस सौ अट्ठाईस में आया था। तो उसके बाद अभी हाल ही में क्वेश्चन पूछा गया था कि जो भगत सिंह ने वो असेंबली में जो बम कितनी मतलब कौन से सन में गिराया था, तो वो उन्नीस सौ उनतीस में गिराया था। और जो साइमन कमीशन जो भारत आया था वो 1928 में आया था, कि जिसे कि नारे भी लगे थे, इसका बहुत ज़्यादा विरोध किया गया था कि साइमन कमीशन वापस आओ। तो अगर आप यहाँ पे काफ़ी मतलब बुद्धिजीवी जो थे हमारे देश मतलब काफ़ी जो स्वतंत्रता संग्राम में शामिल थे, तो उनकी किसी महान पुरुष की मृत्यु हुई थी, तो आप बता सकते हो कि वो कौन से महापुरुष थे, अगर आपको मालूम है तो आप ज़रूर कमेंट करें।
उसके बाद बात करते हैं कि सविनय अवज्ञा आंदोलन किसके द्वारा शुरू किया गया था। तो जो सविनय अवज्ञा आंदोलन था ये किया गया था महात्मा गांधी के द्वारा, मोहनदास करमचंद गांधी के द्वारा। तो ऑप्शन डी यहाँ पे राइट आंसर होगा। अगर बात करें कि सविनय अवज्ञा आंदोलन कब शुरू किया गया था तो 1920 में शुरू किया गया था। और 1920 में ही ऐसे ही किसी महान पुरुष की जो लड़ाई हुई, मृत्यु हुई थी, जो कि इसी स्वतंत्रता संग्राम की लड़ाई में शामिल था। तो आप कमेंट करके बताएं कि वो कौन से महापुरुष थे, और मैं आपको हिंट दे देता हूँ कि वो गरम दल से संबंधित थे। तो उसके बाद नेक्स्ट बात करते हैं कि रविशंकर किस संगीत वाद्य के साथ संबंधित है। तो ये जो क्वेश्चन है अभी हाल ही में कुछ कुछ दिन पहले किसी एग्जाम में देखने को मिला था कि जो रविशंकर है वो सितार से संबंधित है। तो ऑप्शन ए यहाँ पे राइट आंसर होगा 161 का है। उसके बाद बात करते हैं कि रासलीला किस भारतीय राज्य का लोक नृत्य है। तो जो रासलीला वो हरियाणा का, ऑप्शन सी यहाँ पे राइट आंसर होगा। उसके बाद बात करते हैं कि सबसे ठंडा ग्रह कौन सा है। तो वह सबसे ठंडा ग्रह नेपच्यून है। तो ऑप्शन यहाँ पे 163 का डी होगा। उसके बाद दो पेज शायद ऊपर और होंगे। तो ये जो एग्ज़ाम है ये पूरा हो चुका है। तो आपसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ आप चैनल को सब्सक्राइब भी करिए और बेल आइकन भी दबाइए। तो बाकी इस वीडियो में इतना ही, धन्यवाद।